हेलो दोस्तों, आज हम लेके आए हैं राजस्थान पुलिस स्पेशल तैयारी के साथ स्पेशल मॉडल टेस्ट सीरीज। आज हम आपको करवाने वाले राजस्थान पुलिस सिलेबस पर आधारित मॉडल टेस्ट सीरीज होने वाली है। इसमें हम आपको करवाने वाले राजस्थान जीके के सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे और सारे जीके के सारे कॉन्सेप्ट से सारे प्रश्न इस क्लास के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। तो इस क्लास के अंदर आपके फिफ्टी क्वेश्चन होने वाले हैं। तो इस क्लास को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, उन विद्यार्थी तक पहुँचाइए क्लास को जो राजस्थान स्पेशल पुलिस की तैयारी करने वाले हैं। यदि B S T C PTET वाले सभी विद्यार्थी तैयारी करने वाले हैं तो जीके वाली क्लास को आप मिस ना करें और क्लास के अंत तक बने रहें। और आप बताइए कि आपके 50 में से कितने क्वेश्चन सही हुए। अब हम क्लास शुरू करते हैं। आज की हम क्लास शुरू करते हैं। रोजाना शाम को आठ बजे लाइव क्लास होगी, तो ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थी तक शेयर करने का काम आप कीजिए कि कृष्ण भक्त मीराबाई का मंदिर राजस्थान में कहाँ पर है? जोधपुर, पुष्कर, मेड़ता या झालावाड़। तो पुष्कर, जोधपुर, मेड़ता, झालावाड़। तो कृष्ण भक्त मीराबाई का मंदिर कहाँ है? तो जल्दी से कमेंट के माध्यम से आंसर बता दीजिए और इसका आपका सही आंसर हो जाएगा मेड़ता, मतलब आपका मेड़ता रोड नागौर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि कर्नल टोड ने किस शिखर को संतों का शिखर के नाम से संबोधित किया था? कर्नल जेम्स टोड ने किसको संतों का शिखर? तो आपका क्या हो जाएगा? शेर शिखर, गुरु शिखर, अचलगढ़ शिखर या बेराट। तो इसका हो जाएगा गुरु शिखर। और गुरु शिखर को क्या कहा? संतों का शिखर। और इसकी लंबाई कितनी है, इसकी ऊंचाई कितनी है? सत्रह सौ बाईस, सत्रह सौ बाईस और कई पुस्तक में मिलती है सत्रह सौ सत्ताईस किलोमीटर। जी हाँ दोस्तों, कहीं तो मिलती है सत्रह सौ बाईस और कहीं मिलती है सत्रह सौ सत्ताईस। बिल्कुल दोनों आपके राइट हैं, दोनों ऑप्शन में एक साथ नहीं मिलेंगे। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? गुरु शिखर। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका। जल्दी से कमेंट के माध्यम से सभी विद्यार्थी आंसर देने का प्रयास करें जल्दी से कि राजसमंद झील का निर्माण किसने करवाया था? उदय सिंह, अजीत सिंह, राज सिंह या प्रताप सिंह। तो इसका आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा राज सिंह। और राजसमंद झील कहाँ है? राजसमंद जिले में। राजस्थान की एकमात्र झील है जिसके नाम पर जिले का नाम भी राजसमंद है। तारागढ़ का निर्माण करवाया था। तारागढ़ का निर्माण किसने करवाया? जल्दी से कमेंट के माध्यम से दीजिए और इसका आपका सही आंसर हो जाएगा अजय देव चौहान। और अजय देव ने, हाँ बिल्कुल इसका सही आंसर हो जाएगा आपका option number C. Next question कि हल्दी घाटी का युद्ध किसके मध्य हुआ? हल्दी घाटी का युद्ध किसके मध्य हुआ? अकबर आमेर, मानसिंह अकबर, मुगल मेवाड़ या उपयुक्त सभी। तो इसका आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा सी, मतलब मुगल और मेवाड़ के बीच में हल्दी घाटी का युद्ध हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेवाड़ के शासक वंश का नाम क्या था? गढ़वाल, राठौड़, गोहिल या कछवा। तो इसका आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा गोहिल वंश। कौन से? गोहिल वंश। तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा सी। जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिए सभी लाडले, शेयर कर दीजिए जल्दी से, कि जल्दी से शेयर कर दो कि मंजिल उन्हीं को मिलती, कि मंजिल उन्हीं को मिलती जिनके सपनों में जान होती, कि मंजिल उन्हीं को मिलती जिनके सपनों में जान होती, पंखों से कुछ नहीं होता है, हौसलों से उड़ान होती है। नमस्कार, जल्दी शेयर कर दो सभी लाडलो, जल्दी से जल्दी शेयर कर दो और कमेंट के माध्यम से धुआं धुआं आंसर कर दो भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन कि शाकंभरी के चौहान राज का संस्थापक कौन है? शाकंभरी जयपुर है और वासुदेव इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question, कि सिंधु घाटी सभ्यता की खोज कब की गई थी? सिंधु घाटी की सभ्यता की 1800 ईस्वी, 1918, 1922 या 1921? तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा 1922, सॉरी इसका हो जाएगा 1921 ईस्वी में। जल्दबाजी में गलत पे टाइप हो गया, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? 1921 इसका बिल्कुल आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का राज्य दिवस है, राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? तो आपका मनाया जाता है 30 मार्च को। इसका बिल्कुल आपका सही आंसर हो जाएगा डी। क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर आपका हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य की लोक नृत्य कौन सा है? राजस्थान का कथक, भरतनाट्यम, डांडिया या घूमर? तो इसका सही आंसर हो जाएगा घूमर, है ना, ये मारवाड़ का लोकप्रिय है, बिल्कुल हाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में महिला रोजगार कार्यक्रम की प्रथम स्थापना कहाँ की गई थी? जयपुर, उदयपुर, अजमेर या जोधपुर? तो इसका आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका आपका सही आंसर हो जाएगा क्या? आपका हो जाएगा अजमेर। सॉरी, जल्दबाजी में नेट प्रॉब्लम की वजह से जोधपुर पे क्लिक हो गया, तो इसका सही आंसर हो जाएगा जोधपुर, सॉरी इसका हो जाएगा जयपुर, इसका सही आंसर हो जाएगा Jaipur. Next question, next question आपके सामने कि अपनी धरती अपने लोग, अपनी धरती अपने लोग योजना किस वर्ष प्रारंभ हुई थी? तो वो कब हुई? 2006 के अंदर हुई थी। कब हुई? 2006 के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपना गांव अपना काम योजना प्रारंभ की गई थी 10 अक्टूबर 1950 को, छब्बीस चौदह अगस्त उन्नीस सौ छियालीस को, एक जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे को या एक नवंबर 1990 को। तो इसका आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा एक नवंबर, एक दिसंबर 1990, इसका सही आंसर हो जाएगा option number D. Next question, जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिए, जल्दी से जल्दी सभी शेयर कर दीजिए मेरे लाडलो। राजस्थान का एकीकरण कितने चरणों में पूरा हुआ? राजस्थान का एकीकरण 7 चरणों में पूरा हुआ। कितनी? 7 चरणों में। जल्दी से जल्दी कमेंट कर दीजिए और कितने क्वेश्चन जल्दी से चेपो भाई आंसर इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का नाम रायथान, राजस्थान का नाम रायथान किस इतिहास ने दिया था? किसने दिया था? पृथ्वीराज चौहान ने, जॉर्ज थॉमस ने, कर्नल जेम्स टोड ने या केसरी सिंह बारहठ? तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा कर्नल जेम्स टोड ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, रामसागर वन विहार कहाँ स्थित है? रामसागर, धौलपुर, बांसवाड़ा, कोटा, भरतपुर। तो रामसागर कहाँ है आपका? धौलपुर। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसका ए, बिल्कुल आपका क्लियर आंसर हो जाएगा option number A. Next question, next question आपके सामने है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन है? संघीय विधि मंत्री, भारत का महान्यायाधीश, विधि सचिव, भारत का मुख्य न्यायाधीश। तो इसका आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका आपका बी हो जाएगा सही आंसर। क्या? बी, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर। जल्दी से सभी कमेंट कर दीजिए। और बहुत ही शानदार क्वेश्चन आ चुका है स्टार लगाने वाला कि निम्न में से कौन सा उत्सव आयोजन बूंदी में होता है? बूंदी जिले के अंदर कौन सा उत्सव मनाया जाता है?
तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा कजली तीज। और कजली तीज का त्यौहार कब मनाया जाता है? क्षेत्र में। और क्षेत्र महीने के अंदर कौन कौन से त्यौहार मनाए जाते हैं? तो छोटी सी ट्रिक है कि क्षेत्र में दूल्हे सिद्धगण रामा हनुमान है, क्षेत्र में दूल्हे सिद्धगण रामा हनुमान है। वैशा, हाँ बिल्कुल हनुमान जयंती क्षेत्र में काफ़ी त्यौहार मनाए जाते हैं। तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा कजली तीज भी आपकी बूंदी के अंदर और क्षेत्र माह के अंदर मनाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है कि हल्दी घाटी उदयपुर का युद्ध कब हुआ? हल्दी घाटी उदयपुर का युद्ध कब हुआ? तो आपका हुआ था पंद्रह, हाँ जून उन्नीस पंद्रह सौ पिचहत्तर, जून पंद्रह सौ छिहत्तर, जून पंद्रह सौ चौहत्तर, जून पंद्रह सौ सतहत्तर। तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा पंद्रह सौ छिहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, राजस्थान का प्रथम कृषि फॉर्म कहाँ स्थापित है? कृषि तो सूरतगढ़ आपका गंगानगर हो जाएगा, इसका डी आंसर क्या? सूरतगढ़ गंगानगर वाला हो जाएगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य में सुपरताप राज्य में सुपरताप विद्युत गृह की स्थापना सर्वप्रथम कहाँ पे हुई? किशनगढ़, अजमेर, नाहरगढ़, सूरतगढ़ या रावतभाटा? तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा, इसका क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा सूरतगढ़। बिल्कुल इसका क्लियर आंसर हो जाएगा option number C. Next question, ये कंप्यूटर का क्वेश्चन है, राजस्थान पुलिस वाले इस क्वेश्चन को रट लो कि कंप्यूटर में किसकी शब्द की लंबाई किससे मापते हैं? कंप्यूटर में किसी शब्द की लंबाई किससे मापते हैं? बाइट से, बीट से, मेगाबाइट से या फाइल से? तो इसका आपका हो जाएगा बीट से मापी जाती है। कंप्यूटर में किसी शब्द की लंबाई किससे मापी जाती है? बीट से। जल्दी से जल्दी कमेंट कर लीजिए इसका आंसर का। और नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, राजस्थान में सर्वप्रथम मराठों का आगमन कब हुआ था? मराठों का आगमन कब हुआ? तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा 1711 ईस्वी के अंदर हुआ। कब हुआ? 1711। नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सी जगह हाथ के बने कागज के लिए प्रसिद्ध है? हाथ से बने कागज के लिए प्रसिद्ध है तो आपकी हो जाएगी कौन सी? आपकी हो जाएगी सांगानेर। और सांगानेर कहाँ है? सांगानेर आपकी जयपुर वाली। वाह मेरे लाडलो, शेयर कर दो, शेयर शेयर करने में कंजूसी नहीं करनी है, जल्दी से खड़का दो सारे ग्रुप के अंदर, धुआं धुआं कर देंगे राजस्थान पुलिस वालों। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में काला पत्थर कहाँ से निकाला जाता है? तो आपका निकाला जाता है बेसलाना। बेसलाना बिल्कुल आपका सही आंसर हो जाएगा बेसलाना। और बेसलाना कहाँ है आपको कमेंट के माध्यम से बताना, इसका हो जाएगा बेसलाना, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जसनाथजी संप्रदाय के लिए कितने नियम का पालन करने वाली जरूरी है? जसनाथ जी कितने संप्रदाय का नियम करते हैं, कितने नियम का पालन करते हैं? तो वो करते हैं आपके 36 नियम का पालन। और जाम्भोजी कितने नियम का पालन करते हैं? तो जाम्भोजी आपके करते थे कितने? 29 नियम का पालन करने वाले जाम्भोजी, और जसनाथ जी 36 नियम का पालन करने वाले। ये भी आपको अवश्य रूप से ध्यान रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है कि बीकानेर का कौन सा शासक अकबर और जहांगीर दोनों के सेवा में रहा था? जल्दी से राव बीका हैं, कल्याण मल हैं, रायसी है, दलपत हैं। तो इसका आपको जल्दी से कमेंट के माध्यम से आंसर देना है और इसका सही आंसर हो जाएगा कल्याण मल। कौन सा? बीकानेर वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन, कि प्रताप की सेना, कि प्रताप की सेना का पठान सेना नायक कौन था? तो इसका हो जाएगा हाकिम खां। कौन सा हो जाएगा? डी हाँ, इसका सही आंसर हो जाएगा हाकिम खां, जो प्रताप की सेना का पठान सेना नायक था। बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन इसका कि हल्दी घाटी के युद्ध को किस विद्वान ने खमनोर का युद्ध कहा था? हल्दी घाटी के युद्ध को किस विद्वान ने खमनोर का युद्ध कहा था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कौन सा? अबुल फजल विद्वान ने हल्दी घाटी के युद्ध को खमनोर का युद्ध कहा। और खमनोर कहाँ है? राजसमंद। वेरी गुड मेरे लाडलो, वेरी गुड। जल्दी से जल्दी शेयर करते रहो, शेयर करते रहो। नेक्स्ट क्वेश्चन, भौगोलिक दृष्टि से राजस्थान भारत के किस भाग में स्थित है? तो किस भाग में? दक्षिणी पश्चिमी, उत्तरी पूर्वी या उत्तरी पश्चिमी भाग या पूर्व पश्चिम? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उत्तर पश्चिमी भाग के अंदर आपका राजस्थान का भारत में किस स्थिति है? तो आपका हो जाएगा उत्तर पश्चिमी, सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने बहुत ही शानदार क्वेश्चन आ चुका है कि राजस्थान राजस्थान राज्य के पड़ोसी राज्य में कौन सा नहीं है? और पड़ोसी राज्य कितने? पांच। कौन कौन से? एक पंजाब हो जाएगा, उत्तर प्रदेश हो जाएगा, हरियाणा हो जाएगा, मध्य प्रदेश हो जाएगा और कौन सा? गुजरात हो जाएगा। तो इनमें से कौन सा पड़ोसी राज्य नहीं है? गुजरात भी है मेरे लाडलो। और गुजरात की सीमा कितनी है? एक हज़ार बाईस किलोमीटर लगती है। उत्तर प्रदेश की कितनी है? आठ सौ सतहत्तर किलोमीटर लगती है। मध्य प्रदेश की कितनी लगती है? मध्य प्रदेश की सोलह सौ किलोमीटर लगती है। तो पाकिस्तान है जो राज्य नहीं होगा, ये आपका हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय देश है। तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा क्या? इसका हो जाएगा पाकिस्तान। और इसकी कितनी लगती है राजस्थान के साथ? राजस्थान के साथ लगती है एक हज़ार सत्तर किलोमीटर। रेड क्लिफ रेखा के नाम से जानी जाती है। राजस्थान के कितने जिले लाभान्वित हैं? चार जिले की सीमा लगती है। कौन कौन से? जैसलमेर, बीकानेर, बाड़मेर और गंगानगर, है ना। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? पाकिस्तान, क्योंकि तीन है जो राज्य हैं और इनमें से कौन सा राज्य नहीं है? तो आपका पाकिस्तान एक राज्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे छोटा जिला है सिरोही, अलवर, भरतपुर, धौलपुर। तो क्षेत्रफल में सबसे छोटा कौन सा हो जाएगा? धौलपुर। कितनी? तीन हज़ार चौंतीस किलोमीटर इसकी क्षेत्रफल है। तो इसका बिल्कुल आपका डी आंसर हो जाएगा। जल्दी से जल्दी कमेंट के माध्यम से आंसर देने का प्रयास करें, जल्दी से जल्दी शेयर करें। बीकानेर राज तथा मुगल के बीच प्रथम संधि पर हस्ताक्षर करने वाला शासक कौन था? कल्याणमल, रायसिंह, गंगासिंह या पृथ्वीराज? तो जल्दी से इसका आंसर बताइए, सभी सभी आंसर बता दे जल्दी से। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा आपका correct answer Kalyanmal. Next question, Rajasthan राज्य में सबसे पहले सूर्योदय और सूर्य अस्त कौन से जिले में होता है? सबसे पहले आपको बताना है, तो वो होता है कहाँ पे? आपको जल्दी से कमेंट के माध्यम से इसका आंसर देना है। जल्दी से जल्दी कमेंट कर दीजिए, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका धौलपुर। कौन सा? धौलपुर। सबसे पहले सूर्य उदय होता है और सबसे पहले सूर्य अस्त भी यहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने, कुंभलगढ़ किले का प्रमुख वास्तुकार कौन है? कुंभलगढ़ किले का तो विद्याधर, मंडन, केशवदान या नाता। तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्या? मंडन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है और इसमें क्या लगा दो, स्टार लगा दो भाई, स्टार लगा दो कि खरीफ की फसल है और रबी की फसल के अंदर कौन कौन सी आती हैं और खरीफ के अंदर कौन कौन सी आती है। तो मैं आपको बता दूं, खरीफ मतलब खरीफ के अंदर कितने शब्द हैं, खरीफ के अंदर तीन शब्द हैं। खरीफ के अंदर कितने हैं, तीन शब्द हैं। तो मतलब सर्वाधिक फसल कहाँ बोई जाती है, सर्वाधिक बारिश के अंदर, वर्षा वाले समय में सर्वाधिक फसल बोई जाती है। तो खरीफ से समझ लेना कि सर्वाधिक तीन अंक हैं और सर्वा बड़ा नाम है खरीफ, तो सर्वाधिक फसल यहीं बोई जाती है वर्षा के समय में। तो वर्षा वाली कौन सी हो जाएगी, देखो चना अभी रबी की फसल है, सरसों भी रबी की फसल है और मटर भी रबी की फसल है। तो खरीफ इसका की कौन सी फसल है, खरीफ, तो खरीफ एक धान की फसल है। तो इसका बिल्कुल आपका बी आंसर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, चित्तौड़ के क्षेत्र को अन्य किस नाम से जाना जाता है? चित्तौड़ के किस क्षेत्र को किस नाम से जाना जाता है? मेदपाट, प्रागवाड़, अर्जुन नायक या ए और बी दोनों। तो इसका हो जाएगा ए और बी दोनों, ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के भरतपुर अलवर क्षेत्र को किस जाति ने अपना आधिपत्य स्थापित किया? किस जाति ने? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अर्जुन नायक ने। किसने? अर्जुन नायक ने। इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मंडोर जोधपुर वर सातवीं शताब्दी में किसका शासक था? मंडोर जोधपुर, और मंडोर कहाँ है? जोधपुर, रावण है ना, रावण का ससुराल मंडोर जोधपुर है ना। तो वहाँ पे सातवीं शताब्दी में किसका शासक था? तो वहाँ पे था किसका? इसका सही आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा आपका डी, क्लियर आंसर हो जाएगा गुज्जर प्रतिहारों का। किसका? गुज्जर प्रतिहारों का शासक रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेव जाति का प्रसिद्ध नायक कौन था? मेव जाति का, तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा हसन खां मेवाती। इसका बिल्कुल आपका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान भाषा की प्रथम फिल्म है थी, ये आपका B S T C, B S T C में पूछा था 2019 के अंदर। कब पूछा? 2019 के अंदर। और इसमें सभी विद्यार्थी स्टार लगा दो, बी एस टी सी 2019 में ये प्रश्न पूछा था, देख लेना पेपर उठा के। तो राजस्थान भाषा की प्रथम फिल्म थी कौन सी? नजराना बाई सली छासरे है ना, तो नजराना इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है कि विक्रमशिला शिक्षा केंद्र संस्थापक का नाम है देवपाल, नरेंद्रपाल, धर्मपाल या नैलपाल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा धर्मपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष में म्यांमार भारतवर्ष में अलग हुआ? किस वर्ष में म्यांमार भारत से अलग हुआ था? तो कब हुआ था? उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी के अंदर हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस परमार शासक को मरुमंडल का महाराजा कहा जाता है? धूमराज, उपलराज, सिंधराज या धारावंश? तो इसका हो जाएगा सिंधराज। नेक्स्ट क्वेश्चन, कि संत दादू का साहित्य किस भाषा में लिखे गए थे? संत दादू का साहित्य किस भाषा में लिखे गए थे? तो इसका हो जाएगा मेवाती, सॉरी इसका हो जाएगा ढूंढाड़ी भाषा में। किसका? ढूंढाड़ी। इसका बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। ढूंढाड़ी भाषा में लिखा गया किसका? संत दादू साहित्य भी किस भाषा में लिखे गए थे? तो ढूंढाड़ी भाषा में लिखे गए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्बाड़ी व रागड़ी किस भाषा की उपबोली है? मेवाड़ी की, मालवी की, वागड़ी की या गोड़वाड़ी की? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका आपका सही आंसर हो जाएगा मालवी भाषा में। मालवी भाषा की उपबोली है कौन सी? निमाड़ी व रागड़ी किसकी उपबोली है? तो मालवी की उपबोली है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, ब्यावर अजमेर का क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। ब्यावर अजमेर वाला तो किसके नाम से जाना जाता है? तो इसका आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका आपका सही आंसर हो जाएगा मेरवाड़ा। क्या हो जाएगा? मेरवाड़ा। और मेरवाड़ा कहाँ है? अजमेर के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि हसन खां मेवाती किस युद्ध में राणा सांगा की ओर से लड़ा गया था? हसन खां मेवाती किस युद्ध में राणा सांगा की ओर से लड़ा गया था? तो किसकी युद्ध में? तराइन का युद्ध, हल्दी घाटी का युद्ध या पानीपत का युद्ध या खानवा का युद्ध? तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा खानवा का युद्ध, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, राजस्थान में प्रस्तुत युग के अवशेष किस नदियों के किनारे प्राप्त हुए हैं? घग्गर, माही, लूणी, बाणगंगा, कातली, रूपारेल, बनास, बेड़स, गंभीरी, चंबल या इनमें से कोई नहीं? तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा सी। क्या? बनास, बेड़स, गंभीर, इसका बिल्कुल सी वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का आखिरी क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान का सर्वाधिक न्यूनतम वन क्षेत्र वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक क्षेत्र वाला और सर्वाधिक न्यूनतम पूछा है। सर्वाधिक वाला तो पूछे तो उदयपुर बताना, क्या बताना? उदयपुर। सर्वाधिक वन वाला क्षेत्र पूछे तो उदयपुर और सर्वाधिक न्यूनतम वन वाला क्षेत्र पूछे तो हो जाएगा चूरू। क्या हो जाएगा? चूरू। इसका बिल्कुल आपका सी वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा चूरू। आज के लिए हमने 50 क्वेश्चन कराए और आपके कितने क्वेश्चन सही हुए ईमानदारी से कमेंट के माध्यम से कमेंट कीजिए कि आपके क्वेश्चन कितने सही हुए। और कल मिलते हैं शाम को 8 बजे। आप एक नए जोश और जुनून के साथ आप विद्यार्थी को शेयर करते रहिए, वीडियो को लाइक करते रहिए और आप चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत, जय राजस्थान।